नमस्कार फ्रेंड्स, आज हम वृषभ लगन के जातकों के लिए अगस्त का महीना कैसा रहेगा इसके विषय में चर्चा करेंगे। और वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आपसे वही रिक्वेस्ट है कि जो लोग मेरे चैनल में नए हैं प्लीज़ सब्सक्राइब द चैनल और एक बेल आइकन है उसे प्रेस कर दें ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशंस मिलती रहे। तो देखिए, समझते हैं वृषभ लगन को अगस्त के महीने में और उनका राशिफल क्या रहेगा। तो सबसे पहले हम वृषभ लगन के जातकों के लिए जो लग्नेश शुक्र है, जो लग्जरी भोग विलास का कारक है, वो वर्तमान में आपके तृतीय भाव में, थर्ड हाउस में कर्क राशि में गया है, जहां पर आपको अपने त्रिकोणीय संबंध के अनुसार यहाँ पर ये उच्च के परिणाम देगा। अब इसमें आपको जो लगन के हिसाब से है वो लगन के हिसाब से बहुत उच्च के परिणाम मिलेंगे, लेकिन छठे भाव के संबंधों में या छठे भाव के कारकत्वों में थोड़ी बहुत कमी यहाँ पे देखने को मिल सकती है। तो शुक्र वृषभ लगन वाले जातकों के लिए एक तो आप समझ लीजिए कि बैल की तरह है जो इसका सिंबल है, तो गर्दन थोड़ी सी मोटी रहती है वृषभ लगन वालों का, जो है नेक रीजन थोड़ा स्ट्रांग रहता है। और पुरुष आपका फीमेल राशि है और मॉर्निंग स्टार इसको कहा जाता है जब ये वृषभ राशि में होता है, और तुला राशि में इवनिंग स्टार के रूप में शुक्र को यहाँ देखा जाता है। और सबसे ज़्यादा क्रिएशन का पोटेंशियल, जैसे मैंने आपको पहले भी कहा था कि सबसे ज़्यादा क्रिएशन का जो पोटेंशियल है, जो एक मादा है या जो एक शक्ति है, वो वृषभ साइन में होती है। और बहुत ज़्यादा धैर्यवान होते हैं और समय मतलब हर काम को करने में बहुत समय लेते हैं, संयम बरतते हैं, ठीक है। और शुक्र जैसे मैंने कहा अभी थर्ड हाउस में है, तो ये थर्ड हाउस जो होता है हमारा उपचय हाउस होता है और काम त्रिकोण का ये प्रथम भाव होता है। काम मीन्स डिज़ायर या अर्जेस टू प्रोक्रिएट, ये सभी चीज़ें जो होती हैं वो काम त्रिकोण से देखी जाती हैं। और शुक्र वहाँ गया है तो शुक्र आप जानते हैं काम या भोग विलास का कारक है, तो वहाँ पर उसकी स्थिति बहुत उत्तम हो गई है। और यहाँ पे आपको उच्च के प्रभाव देगा, जैसे कि लगन में आपका मान सम्मान में वृद्धि होती हुई नजर आएगी, आप अंदर एक वाइटेलिटी महसूस करेंगे, एनर्जी आपके अंदर लगेगी, अपने कार्य के प्रति जो है वो आप मोटिवेशन से आगे बढ़ते हुए नजर आएंगे, क्योंकि लगन को बल, बल प्रदान कर रहा है। आपकी पर्सनैलिटी में जो आपका ऑरा है वो उस आपके व्यक्तित्व में वो प्रभाव दिखाई देता हुआ नजर आएगा। सौंदर्य के प्रति आकर्षण मन में बना रहेगा, विपरीत सेक्स के प्रति जो है वो आप आकर्षण की भावना मन में बनी रहेगी। और सुख भोग की जितनी भी चीज़ें हैं वो सभी चीज़ें आपको शुक्र जहाँ पर लगन पर प्रभाव डालने की वजह से देगा। गाड़ी का सुख है जैसे कि आपको, या अच्छी फ्रेंडशिप, इस समय आप लग्जरियस गाड़ी खरीद सकते हैं, गाड़ी या ऑटो सेक्टर से जो लोग जुड़े हैं उनको भी बहुत लाभ होता हुआ नजर आ रहा है। और यहाँ पर आपकी अच्छी मित्रता या अच्छे व्यक्ति से आपकी फ्रेंडशिप इस महीने होती हुई नजर आएगी। और ख़ास तौर पर शुक्र क्योंकि थर्ड हाउस में है तो सिंगर्स के लिए बहुत अच्छा समय है, जो गायन के क्षेत्र से जुड़े हुए हैं, उसके अलावा जैसे पेंटर्स हैं जिनका ब्रश से रिलेटेड काम है आपका, या लेखक हैं, जो पैन का जिनका है, उन सभी के लिए बहुत उत्तम स्थिति है। शुक्र तृतीय भाव में जो है वो उनको सभी चीज़ों में यहाँ पे आपको अच्छा करता हुआ नजर आ रहा है। और ये वो समय है साल का जब आपने किसी खास व्यक्ति को कोई मेल लिखनी है, कोई पत्राचार करना है, कोई लेटर लिखना है। आज की डेट में तो मैसेजेस से ही सारा काम हो रहा है, लव लेटर्स का टाइम था पहले, तो वो सभी अगर मैसेजेस करना है, कोई मेल करना है तो उसके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि शुक्र आपके थर्ड हाउस में, हाउस ऑफ कम्युनिकेशन में गया है, तो यहाँ पर ये बहुत अच्छे परिणाम आपको देगा। और यात्रा के दौरान कोई आपकी जर्नी होगी इस महीने में, उसमें किसी पुराने मित्र से आपकी मुलाकात हो सकती है, तो शुक्र आपका पुराने मित्रों से आपका जो है वो संबंध यहाँ पे बनाता हुआ नजर आएगा। और वहीं गुरु की उच्च की दृष्टि आपके तृतीय भाव में पड़ रही है, लाभ स्थान से, हाउस ऑफ इलेवेंथ हाउस से, हाउस ऑफ गेन से गुरु आपको देख रहा है, तो वो सभी बहुत अच्छा है आपके लिए। तृतीय भाव संबंधी फलों में बहुत ज़्यादा वृद्धि करेगा। इसलिए खास तौर पर जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो हैं, जिनका कोई कारखाना है, जहां लोग काम करते हैं, हथकरघा है, हैंडलूम्स हैं, जहां हाथों का ज़्यादा काम रहता है, उन सभी को जो है वो बहुत अच्छा लाभ यहाँ पे दिलाता हुआ नजर आएगा। और उसी के अलावा अगर हम बात करें जिनका सेल्स का काम है, डे टू डे मार्केटिंग करते हैं, उनको लाभ की स्थिति यहाँ बनती हुई नजर आएगी। परंतु छठे भाव में आपके पेट में दर्द इस महीने रह सकती है और आपको जो आपके सर्वेंट क्लास है, नौकर चाकर है, उनकी तरफ से तकलीफ़ें यहाँ मिलती हुई नज़र आ रही हैं, परेशानी का सबब बन सकते हैं। और इस महीने ख़ास तौर पर आप किसी को भी अपनी इंडस्ट्रीज़ में हायर मत करें, कोई भी जो अपने काम करने के लिए आप रखते हैं उनको इसमें हायर मत करें, क्योंकि ये थोड़ा सा दिक्कत का टाइम चल रहा है टॉरस लगन वालों के लिए कि अधीनस्थ कर्मचारी आपके खिलाफ जो है वो षड्यंत्र रचते हुए नजर आएंगे। और इस समय वर्तमान में जो डॉक्टर्स हैं या जजेस हैं, नर्सेज हैं, इनको भी थोड़ा सा अपने जो सीनियर्स हैं उससे डिसफेवर मिलेगा या कहीं ना कहीं कोई दिक्कत परेशानी जॉब में यहाँ पर उनको लगी रहेगी, जिनका Vrishab lagna है और शुक्र की दशा अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी। उसके बाद हम बात कर लेते हैं लगन में बैठे हुए मंगल की। तो मंगल वैसे भी जो है वो टॉरस लगन वालों के लिए सप्तमेश है और आपका द्वादशेश है, तो मिश्रित से परिणाम देता है। और खुद शुक्र की जो राशि है एक छठे भाव में है और लगन में है, तो शुक्र और मंगल का जो आपस में यहाँ संबंध है वो थोड़ा सा पार्टनरशिप में या दाम्पत्य सुख में कमी ना कमी करता है। और वर्तमान में लगन में बैठा हुआ मंगल जो है वो एक तो मांगलिक योग का निर्माण कर रहा है और वहीं पर ही थोड़ा सा जब इसकी दृष्टि सप्तम भाव में पड़ रही है तो आपकी मैरिड लाइफ में तनाव की स्थितियां उत्पन्न करता हुआ नजर आ रहा है। स्वयं लगन में मंगल बैठा है तो आप में क्रोध, स्वभाव में आपके क्रोध आवेश हो गया, जल्दबाजी है या अधीर हो, हो जाता है व्यक्ति, वो सभी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। लेकिन आपको सप्तम भाव पे इसकी दृष्टि पड़ने की वजह से जो है विदेश जाने का अवसर यहाँ पे मंगल आपको दिलाता हुआ नजर आ रहा है। चतुर्थ स्थान पर इसकी दृष्टि पड़ रही है तो घर में सुख चैन की भावनाएं कम होती हुई नजर आएगी। <clears throat> घर पे आपका मन जो है वो कम लगता हुआ नजर आएगा, क्योंकि मंगल वहाँ पे दृष्टि डाल रहा है और माता के स्वास्थ्य में भी थोड़ी कहीं ना कहीं हानि करता हुआ नजर आएगा। लेकिन जो प्राइवेट कंपनी में कार्य करते हैं उनको लाभ की स्थितियाँ बनती हुई नजर आएंगी। प्राइवेट कंपनी में के जो एम्प्लॉयज़ हैं, ठीक है, उनको लाभ यहाँ पे मंगल की वजह से मिलता हुआ नजर आएगा। अब हम बात कर लेते हैं सूर्य ग्रह की, क्योंकि सूर्य इस समय भी आपकी लगन के हिसाब से स्वक्षेत्री होकर के केंद्र स्थान में अपनी ही राशि में बैठा है, तो बहुत ही अच्छे परिणाम देगा। उच्च के परिणाम यहाँ पे आपको इसके चतुर्थ भाव संबंधी फलों में जो है वो वृद्धि करेगा। और जिस तरह से कि आप अगर कोई ज़मीन मकान खरीदना चाहते हैं, फ्लैट खरीदना चाहते हैं, तो इसके लिए बहुत उत्तम समय है, आप खरीद सकते हैं। आपको जो आपका सौदा होगा वो आपके फेवर में होगा, आपको अच्छी चीज़ यहाँ पे मिलती हुई नजर आएगी। और चतुर्थ भाव जनता का भी होता है, तो मीन्स पब्लिक के साथ संबंध अच्छे सुधरते हैं वह नज़र आएंगे। तो वहीं जो लोग पॉलिटिक्स से जुड़े हुए हैं उनको बहुत ज़्यादा मान सम्मान, रिस्पेक्ट मिलती हुई नजर आएगी। पॉलिटिक्स वालों के लिए बहुत अच्छा है। परंतु क्योंकि इसकी दृष्टि सूर्य की आपके दशम भाव में पड़ रही है, तो बॉस के साथ प्रॉब्लम्स यहाँ पे बनती हुई नजर आएगी, जिनको सूर्य की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा चल रही होगी। ऑफिसों में दिक्कत बढ़ती हुई नजर आ रही है। और वहीं सरकार की तरफ से भी कोई ना कोई परेशानी इस समय आपको मिलेगी, जैसे कि कोई आपको सेल टैक्स डिपार्टमेंट से या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट से कोई नोटिस मिल रहा है या कोई लेटर वहाँ से आपको जो है वो जमा कराने के लिए कुछ आपके टैक्सेस बचे हैं, तो वैसा कुछ आपको वृषभ लगन वालों को जिनको सूर्य की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतरदशा चल रही होगी, ऐसा कुछ होता हुआ नजर आएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं बुध की। बुध ग्रह जो है वो वृषभ लगन वालों के लिए बहुत ही अच्छा ग्रह माना जाता है, क्योंकि एक तो धन स्थान का स्वामी है, दूसरा त्रिकोण भाव पंचम भाव का स्वामी है। तो मरकरी जो होता है वो एक यहाँ पर आपको शार्प इंटेलेक्ट देता है, आपकी बुद्धि बहुत तार्किक बुद्धि बहुत अच्छी है, अच्छे बुरे की परख आपको बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए आपके पास अगर राइटिंग स्किल्स हैं तो राइटिंग स्किल्स के लिए बुध की जो, और वर्तमान में आपके सूर्य के साथ बैठा हुआ बुध आदित्य योग राइटिंग स्किल्स में बहुत ज़्यादा आपको बढ़ाता हुआ नजर आएगा। और मनी प्राप्त करने, धन प्राप्त करने के लिए जो माइंड से रिलेटेड या वाणी से रिलेटेड जितने भी कार्य हैं उसमें आपको यहाँ पे सफलता दिलाता हुआ नजर आएगा। चतुर्थ भाव में बैठा हुआ बुध है आपका। और वहीं पर खाने का कोई है, खाने का बहुत ज़्यादा शौकीन होते हैं वृषभ लगन वाले, तो इस महीने खाना भी आपको बहुत अच्छा या अच्छे रेस्टोरेंट में या अच्छा भोजन आपको प्राप्त होता हुआ नजर आएगा। और क्योंकि सेकंड हाउस हमारे कॉमर्स का होता है, व्यापार का होता है, और बुध भी व्यापार का कारक है, तो आपका जिनका भी पर्सनल बिजनेस है, अपना बिजनेस करते हैं, उनके लिए बहुत शुभ है। और धन हो गया, फाइनेंस हो गया, या इकोनॉमी की हम बात करते हैं, या व्यापार है आपका, उसमें वृद्धि होती हुई नजर आएंगी। कोई आपके ऑर्डर्स हैं वो आपको जो हम मिलते हुए नजर आएंगे आपकी इंडस्ट्री के हिसाब से, ठीक है। पैसा आएगा, सेविंग्स वहाँ पे होती हुई नजर आएगी, ठीक है। और अगर यही कार्य आपका एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, एग्रीकल्चर का कोई कार्य है, पशुपालन का कार्य है आपका, डेयरी इंडस्ट्री है, पोल्ट्री फार्मिंग है, टिम्बर का, टिम्बर मर्चेंट है, टिम्बर स्टोर्स वाले हैं, उनको लाभ यहाँ पे बुध दिलाता हुआ नजर आएगा। उसके बाद ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या जिनकी ऑटो शॉप्स हैं उनको भी लाभ होता हुआ नजर आएगा। और शेयर मार्केट से धन लाभ की समझ जो आपको चांसेस हैं वो इस महीने बनते हुए नजर आ रहे हैं, क्योंकि बुध वैसे भी तार्किक बुद्धि देता है और ये इस तरह का जो पैसा है जिसमें रिस्क लेना पड़ता है तो वहाँ पर बुध की वजह से आपको लाभ होता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा फिफ्थ हाउस का लॉर्ड है तो जो टीचर्स हैं, जो एजुकेशन डिपार्टमेंट से जुड़े हुए हैं, प्रिंसिपल्स हैं, उनको कहीं कोई सेमिनार अटेंड करने के लिए जाना पड़ जाए या कोई ट्रेनिंग के लिए बाहर जाना जा <clears throat> जाना जाए जाना पड़ सकता है, तो बुध की स्थिति भी यहाँ पे आपके लिए अच्छे ही रिजल्ट लेकर के आ रही है। बात कर लेते हैं हम गुरु की, तो गुरु की स्थिति स्वराशि का है, लाभ स्थान में गया है, परंतु जो रिलेशंस हैं उनमें जैसे कि आपके बड़े भाई बहन हैं उनकी तरफ से आपको या फ्रेंड्स हैं उनका सहयोग आपको नहीं मिलेगा, उनकी तरफ से परेशानियां आपको दिक्कतें देखने को मिल सकती हैं। और बच्चों की चिंता आपको बनी रहेगी, वैसे भी बहुत ज़्यादा बच्चों की चिंताएं आप लेते हैं, एजुकेशन में कहीं ना कहीं रुकावटें यहाँ पे देखने को मिलेंगी गुरु की स्थिति। परंतु जो आप कह सकते हैं कि व्यापार से लाभ हो सकता है, व्यापार जिनका कहें कम्युनिटी में जिनका कोई व्यापार है उसमें आपको लाभ यहाँ पे गुरु की जो स्थिति है वो बहुत ज़्यादा दिलाती हुई नज़र आ रही है और प्रॉफिट आपका बढ़ता हुआ नज़र आएगा, पैसा आपको यहाँ पे गुरु देता हुआ नज़र आ रहा है। और यात्रा बिजनेस के लिए अगर जो भी आप करते हैं वो आपके लिए लाभप्रद रहने वाली है, उसमें आपको प्रॉफिट होगा गुरु की स्थिति की वजह से। और पड़ोसी के साथ भी संबंध यहाँ पे गुरु की आपकी तृतीय भाव में जो पंचम दृष्टि है वो बहुत अच्छे परिणाम लेकर के आएगी। लेकिन मेंटल टेंशन हो गया, क्योंकि आपका अष्टम भाव का स्वामी भी है, तो मेंटल टेंशन हो गया, झगड़े हो गए या बदनामी होगी, वो इस तरह की समस्याएं गुरु के अभी जो मीन राशि में स्वराशि का होके गया है, लेकिन इसके परिणाम आपको इन सभी भाव, इन सभी कारकत्वों में थोड़ा-थोड़ा परेशानी करते हुए नजर आएंगे। बात करते हैं शनि की, तो शनि आपका तुला लगन और Vrishab lagna वालों के लिए योग कारक होता है, क्योंकि ये केंद्र और त्रिकोण भाव का स्वामी बनता है। और इस समय तो शनि आपको राजयोग का निर्माण कर रहा है, क्योंकि दशम भाव का स्वामी नवम भाव में गया है। तो जो आप जो भी सरकारी क्षेत्र से जुड़े हैं, सरकारी जॉब वाले हैं, उनके लिए बहुत लाभ की स्थिति है, प्रमोशन हो सकती है, इंक्रीमेंट लग सकती है, पैसे का आगमन यहाँ पे होगा। जो राजनेता है या जिनको पॉलिटिक्स से जुड़े हैं उनको कोई बड़ा स्टेटस हो गया, रैंक हो गया, ये सभी चीज़ें यहाँ पे मिलेगी आपको। उसके अलावा यही शनि आपको तीर्थ यात्राओं पर ले जा, ले जा, ले जाता हुआ नजर आ रहा है। और अगर हम स्टूडेंट्स की बात करें तो जिनका स्टडी ऑफ लॉ है, जिनका वो कर सकते हैं, या मेडिकल साइंस जिनका है विषय है, उन पर उनको पारंगता हासिल होगी, या मतलब उनको वहाँ से उन विषयों पर से लाभ होता हुआ नजर आएगा।
और वहीं शनि की उच्च दृष्टि जो है वो सिक्स्थ हाउस में पड़ने की वजह से आपके मामा को लाभ होगा। लोन के लिए अप्लाई किया तो आपका लोन पास हो जाएगा, शत्रु आपको तंग नहीं कर पाएंगे और आध्यात्मिक उन्नति भी अच्छी होती हुई नजर आएगी, क्योंकि दशम भाव में बैठा हुआ शनि आपको आध्यात्मिक उन्नति की ओर लेके जाएगा। हालांकि पिता को कष्ट इस महीने रह सकता है, परंतु उच्च अध्ययन के लिए आपको बाहर विदेश में शनि यहाँ भेजता हुआ नजर आएगा। उसके बाद हम बात कर लेते हैं छाया ग्रह राहु की। तो राहु जो है वो आपके बारहवें भाव में मंगल की राशि है, तो मंगल की तरह परिणाम देगा। तो वर्तमान में आपको चोट लगने का भय है, खास करके पैर की चोट का आपको रहेगा। विदेशों से लाभ की स्थिति यहाँ राहु आपके लिए बनाता हुआ नजर आ रहा है। और इस महीने हो सकता है कोई मेहमान आपके घर में आए जिसके एंटरटेनमेंट में आपको खर्चा करना पड़ सकता है, इन्वेस्ट, और वहीं आपको बारहवें भाव में बैठा हुआ राहु कहीं ना कहीं इन्वेस्टमेंट कराएगा, कुछ नई चीज़ों के लिए आपका इन्वेस्टमेंट वहाँ पे होने वाला है। और केतु की बात करें, केतु शुक्र की राशि में है तो शुक्र की तरह परिणाम देगा। तो यात्राएं आपको यहाँ पे करवाता हुआ केतु नज़र आ रहा है, लेकिन नौकरों की वजह से ये भी आपको परेशानी दे रहा है, जिनको केतु की दशा, अंतर्दशा या प्रत्यंतर दशा चल रही होगी। और स्टाफ में किसी आपने नए स्टाफ को हायर मत करें, वो भी आपको परेशानी का सबब बनता हुआ नजर आएगा। उसके अलावा कोई पालतू जानवर है, उसकी तरफ से भी कोई स्थिति आपको कष्टप्रद बनी हुई है, पालतू जानवर से खतरा होता हुआ नजर आ रहा है। और मामा को लाभ यहाँ रहेगा, ये छठे भाव में आपको केतु और शुक्र की वजह से ये सब चीज़ें आपको प्राप्त होती हुई नजर आएंगी। तो ये रहा वृषभ लगन वालों के लिए अगस्त के महीने का लेखा जोखा। उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। If you like the video please subscribe the channel. Thanks for watching the video.